को। इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं अभी हाल ही में अजंता एलोरा फिल्म फेस्टिवल में किसे सर्वश्रेष्ठ फिल्म के लिए गोल्डन कैलाश पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा नानेरा। तो दीपंकर प्रकाश के द्वारा निर्देशित ये एक राजस्थानी फिल्म है नानेरा, इसका मतलब होता है नाना जी का घर, और अभी इसे अजंता एलोरा फिल्म समारोह में बेस्ट फिल्म के लिए गोल्डन कैलाश पुरस्कार से सम्मानित किया गया। इस फिल्म ने best director, best screenplay, best editing का भी पुरस्कार जीता है। पुरस्कार के रूप में इसे एक सर्टिफिकेट और 1 लाख रुपए मिले। बाकी इस फिल्म फेस्टिवल की बात करें तो इस बार ये इसका 8वां संस्करण है, जिसका आयोजन कहाँ पे हुआ? औरंगाबाद में। चलिए फिर बताइए, हाल ही में किसे फेडरल बैंक लिटरेरी अवार्ड 2022 से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा के वेणु को। तो अभी प्रसिद्ध लेखक हैं के वेणु और उनको उनकी आत्मकथा, जिसका नाम क्या है, ओरनवेश नंथी नते कथा, ये इनकी आत्मकथा है, बायोग्राफी है, और इसी के लिए अभी फेडरल बैंक लिटरेरी अवार्ड 2022 से इनको सम्मानित किया गया। आपको बता दूं ये फेडरल बैंक के द्वारा गठित पहला साहित्यिक पुरस्कार है। फेडरल बैंक का मुख्यालय कहां पर है? अलुवा, केरल में, और इसके सीईओ श्याम श्रीनिवासन है। आपको याद होगा अभी जयपुर फिल्म फेस्टिवल में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड मिला था अपर्णा सेन को, और हिंदी भाषा में साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है बद्री नारायण को उनके कविता संग्रह तुमड़ी के शब्द के लिए, और अंग्रेजी का मिला है अनुराधा रॉय को all the lives we never lived के लिए। तो ये नाम भी याद रखना, न्यूज में थे। बढ़ते आगे। चलिए फिर बताइए, हाल ही में Gaza capital business book prize 2022 के विजेता के रूप में किसे चुना गया? हरीश दामोदरन को। तो पत्रकार और लेखक हैं हरीश दामोदरन, जिनको गाजा कैपिटल बिजनेस बुक पुरस्कार 2022 के विजेता के रूप में चुना गया है। उन्हें यह पुरस्कार उनकी किताब Broke to breakthrough the rise of India's largest private dairy company के लिए मिला है। तो हरीश दामोदरन का नाम याद रखना। एक गीतांजलि श्री बहुत इंपॉर्टेंट नाम है, इन्हें अभी 2022 का इंटरनेशनल बुकर पुरस्कार मिला था और ये पुरस्कार पाने वाली ये पहली भारतीय बनी है, इसलिए इनका नाम इंपॉर्टेंट है। इनकी पुस्तक टॉम्ब ऑफ सैंड के लिए, और इसका ट्रांसलेशन किया था डेजी रॉकवेल ने, तो उनको भी ये पुरस्कार मिला था। बाकी आप जानते हो अभी असम का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार 2022-23 के लिए मिला है डॉक्टर तपन सेकिया को। उस पुरस्कार को कहते हैं असम वैभव। और 2022 का मिसेज वर्ल्ड का पुरस्कार जीता था सरगम कौशल ने, तो ये नाम भी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। पढ़ते हैं आगे।
फिर बताइए, अभी हाल ही में किसे श्री द्वारका प्रसाद अग्रवाल पुरस्कार के लिए चुना गया? तो आंसर होगा इरशाद कामिल को। तो विश्व प्रसिद्ध साहित्य के महाकुंभ जयपुर लिटरेचर फेस्टिवल में मशहूर गीतकार इरशाद कामिल को प्रतिष्ठित श्री द्वारका प्रसाद अग्रवाल अवार्ड 2023 से सम्मानित किया गया। इस अवार्ड में उन्हें एक लाख रुपए और एक सर्टिफिकेट मिला है। इरशाद कामिल हिंदी साहित्य में पीएचडी करने वाले बॉलीवुड के पहले गीतकार हैं ये। उन्होंने काफी सारे जब we met, Raanjhanaa, rock star, Sultan, Tamasha और भी कई फेमस फिल्मों के यादगार गीत लिखे इन्होंने, इरशाद कामिल। बाकी आप जानते हो अभी डॉक्टर कलाम सेवा पुरस्कार मिला था रवि कुमार सागर को। फिक्की ने लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड 2022 से सम्मानित किया राजेंद्र पंवार को। और संयुक्त राष्ट्र का सर्वोच्च पर्यावरण पुरस्कार मिला, जिसे क्या कहते हैं, champions of the earth award, किसे मिला? पूर्णिमा देवी बर्मन को। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, ध्यान रखना। ये बढ़ते हैं आगे। तो इस प्रश्न में पूछ रहे हैं कि अभी january 2023 में किसने मानवता की सेवा के लिए आईएसए पुरस्कार 2021-22 जीता है? तो आंसर होगा सेंडुक रुइट ने। तो हिमालयन मोतियाबिंद परियोजना के सह संस्थापक और प्रख्यात नेपाली नेत्र रोग विशेषज्ञ हैं ये डॉक्टर सेंडुक रुइट। इन्होंने अभी january 2023 में मानवता की सेवा के लिए आईएसए पुरस्कार 2021-22 को जीता है। आपको बता दूं, ये जो पुरस्कार है ये बहरीन देश का एक शीर्ष नागरिक पुरस्कार है। बाकी डॉक्टर सेंडुक रुइट की बात करूं तो उन्हें कई लोगों की आंखों की रोशनी बचाने के लिए प्यार से गॉड ऑफ साइट भी कहा जाता है। उन्हें पद्मश्री मिल चुका है, भूटान का नेशनल ऑर्डर ऑफ मेरिट मिल चुका है और रेमन मैग्सेसे पुरस्कार के साथ और भी कई पुरस्कार मिल चुके हैं। जैसे उन्हें 2016 में एशियन गेम चेंजर अवार्ड से सम्मानित किया गया था। अभी मिल रहा है ये आईएसए पुरस्कार 2021-22 के लिए सेंडुक रुइट का नाम याद रखना है। देखो बहरीन का नाम आया है तो बहरीन से STATIC आपके बनेंगे। जैसे बहरीन की कैपिटल मनामा होती है, करेंसी है बहरीन दिनार और वहां के राजा का नाम क्या है? हमद बिन ईसा अल खलीफा। बाकी आप जानते हो मलयालम लेखक हैं ए सेतु माधवन, इन्हें केरल का एजुथाचन पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। साइकिलिस्ट हैं स्वस्ति सिंह, 2022 का एकलव्य पुरस्कार मिला और 2022 का जेसीबी साहित्य पुरस्कार मिला था खालिद जावेद को। तो ये नाम भी ध्यान रखना। बढ़ते आगे। चलिए फिर बताइए, अभी january 2023 में दुनिया की सबसे उम्र दराज व्यक्ति कौन बन गई है? तो आंसर होगा मारिया ब्रानियास मोरेरा। आपको पता है अभी हमने पढ़ा था दुनिया की सबसे उम्र दराज व्यक्ति थी कौन? 118 वर्षीय ल्यूसिल रेंडन, जिनका अभी निधन हो गया। वे फ्रांस से थी और वो एक नन थी और उनके निधन के बाद अभी मारिया ब्रानियास मोरेरा ये दुनिया की सबसे ज्यादा उम्र की इंसान बन गई है। उनकी उम्र 115 साल है। वैसे वो मूल रूप से तो अमेरिकी हैं लेकिन फिलहाल स्पेन में रह रही हैं। तो अब इनका नाम आप याद रखना।
चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में किसे उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार के रूप में चुना गया है? तो आंसर होगा पंकज कुमार सिंह को। तो बीएसएफ के रिटायर्ड डायरेक्टर जनरल हैं पंकज कुमार सिंह और इनको अभी दो सालों के लिए डेप्यूटी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर के रूप में नियुक्त किया गया। आपको याद हो तो अभी 31 दिसंबर 2022 को ये बीएसएफ के डायरेक्टर जनरल के पद से रिटायर्ड हुए थे। और आपको बता दूं, पंकज कुमार सिंह को देश में पुलिस सुधारों का योद्धा भी माना जाता है। वैसे हमारे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर कौन है? अजीत डोभाल है। अभी आईटीबीपी के नए डायरेक्टर जनरल कौन बने थे? Anish Dayal Singh. National Highways Authority of India के अध्यक्ष बने थे संतोष कुमार यादव और रेलवे बोर्ड के नए चेयरमैन और सीईओ बने अनिल कुमार लाहोटी। तो ये नाम तो इंपॉर्टेंट है ही सही, ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए, अभी हाल ही में जैसिंडा अर्डन ने किस देश के प्रधानमंत्री के पद से इस्तीफा दे दिया? तो आंसर होगा न्यूजीलैंड। तो अभी न्यूजीलैंड के प्रधानमंत्री जैसिंडा अर्डन ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। उन्होंने कहा कि वह इस पद को आगे नहीं संभाल सकती है और अब समय है कि वह पीछे हट जाए। वे 2017 में जब 37 वर्ष की उम्र में प्रधानमंत्री बनी थी, तब वे दुनिया की सबसे कम उम्र की महिला प्रमुख बनी थी। फिर बताइए, अभी हाल ही में राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण के निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा प्रवीण शर्मा को। तो अभी प्रवीण शर्मा को स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के तहत राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण यानी कि नेशनल हेल्थ अथॉरिटी का निदेशक नियुक्त किया गया है। आपको बताएं, सबसे बड़ी स्वास्थ्य बीमा योजना कौन सी है? आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना। तो उसको लागू करने के लिए ही ये नेशनल हेल्थ अथॉरिटी की स्थापना की गई थी, जिसके अभी निदेशक बन गए हैं प्रवीण शर्मा। हमने पढ़ा था अभी तेलंगाना की पहली महिला मुख्य सचिव बनी थी, शांति कुमारी नाम है। National Highways Authority of India के अध्यक्ष बने थे Santosh Kumar Yadav. Food Safety and Standard Authority of India के सीईओ बने गंजी कमला वी राव. ये नाम भी ध्यान रखना, न्यूज में थे, इंपॉर्टेंट नाम है। बढ़ते आगे। फिर बताइए, अभी हाल ही में कोलंबिया विश्वविद्यालय के दो सौ अड़सठ वर्षों के इतिहास में पहली बार किसे महिला अध्यक्ष नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा नेमत मिनोचे शाफिक, ये इनका नाम है। तो अमेरिका की जो कोलंबिया यूनिवर्सिटी है, अभी उसमें नेमत शाफिक, इन्हें कोलंबिया यूनिवर्सिटी के इतिहास में पहली बार महिला अध्यक्ष बनाया गया है। वैसे तो ये यूनिवर्सिटी की बीसवीं नंबर की अध्यक्ष हैं, लेकिन महिला अध्यक्ष में बात करेंगे तो पहली है। अच्छा, इसी तरह से आपको याद आएगा, अभी हार्वर्ड यूनिवर्सिटी की पहली अश्वेत महिला अध्यक्ष बनी थी, उनका नाम है क्लोडाइन गे। और नागोजी ओंकाजा इवेला आप जानते हो, ये नाइजीरिया से हैं। और क्यों नाम इंपॉर्टेंट है? क्योंकि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की पहली महिला डायरेक्टर जनरल ये बनी थी। और केतानजी ब्राउन जैक्सन ये अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट की पहली अश्वेत महिला जज बनी थी। ये भी नाम ध्यान रखना। बढ़ते आगे।
तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं अभी हाल ही में पूरी तरह से ई गवर्नेंस मोड में शिफ्ट होने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा बन गया है? तो आंसर होगा जम्मू कश्मीर। तो अभी जम्मू कश्मीर ये डिजिटल तरीके को पूरी तरह से अपनाने वाला भारत का पहला यूनियन टेरिटरी बन गया है। अभी सरकारी सेवाओं को ऑनलाइन करने का मुख्य उद्देश्य क्या है? लोगों को लाइन टू ऑनलाइन करना, मतलब इसके जरिए नागरिक सरकारी ऑफिस जाए बिना सरकारी सेवाओं का लाभ डिजिटली उठा सकते हैं। सिंपल सा यह इसका मतलब हो गया। आप जानते हो जम्मू कश्मीर ये 31 अक्टूबर 2019 को यूनियन टेरिटरी बना था। जम्मू कश्मीर और लद्दाख में ये टूट गया था और ये यूनियन टेरिटरी बने थे। इसकी दो कैपिटल है, समर कैपिटल इसकी श्रीनगर है, विंटर कैपिटल इसकी जम्मू है, लेफ्टिनेंट गवर्नर इसके मनोज सिन्हा है। चलिए बताइए, अभी अप्रैल 2023 में पर्यटन मंत्रालय कहां पर पहला वैश्विक पर्यटन निवेशक शिखर सम्मेलन आयोजित कर रहा है? तो आंसर होगा नई दिल्ली में। तो अभी पर्यटन मंत्रालय 10 से लेकर 12 अप्रैल 2023 तक नई दिल्ली में पहले वैश्विक पर्यटन निवेशक शिखर सम्मेलन का आयोजन कर रहा है। चलिए फिर बताइए, अभी january 2023 में भारत में भूमिगत खानों में स्वायत्त ड्रोन उड़ाने वाली पहली भारतीय फर्म कौन सी बन गई? तो आंसर होगा स्क्वाड्रन। तो स्क्वाड्रन यह भी january 2023 में भारत में भूमिगत खदानों में स्वायत्त, स्वायत्त मतलब हो गया ऑटोनोमस, मतलब स्वसंचालित, तो ऑटोनोमस ड्रोन उड़ाने वाली ये पहली भारतीय फर्म बन गई है। तो स्क्वाड्रन ने उदयपुर राजस्थान में हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड की भूमिगत खदानों में प्रूफ ऑफ कॉन्सेप्ट को सफलतापूर्वक पूरा कर लिया है। तो अब इससे बिना जीपीएस के भूमिगत खानों, सुरंगों और दूरस्थ स्थानों में स्वायत्त उड़ान के द्वारा भूमिगत कामकाज की मैपिंग की जा सकेगी। अच्छा, ड्रोन की बात है तो आपको याद आएगा। चलो पहले मैं आपसे कुछ प्रश्न पूछूंगा, उत्तर देने की कोशिश करना, उससे पता लगेगा कि आपका current affairs कितना तैयार है और कैसा तैयार है। बताओ अभी किसने स्काईहॉक नाम का भारत का पहला 5G सक्षम ड्रोन डेवलप किया? तो आंसर होगा आईजी ड्रोन ने। अभी प्रधानमंत्री जी ने भारत के पहले किस यात्री ड्रोन का अनावरण किया था, उसका नाम क्या है? आंसर होगा वरुण। और अभी चेन्नई में भारत के पहले ड्रोन कौशल प्रशिक्षण सम्मेलन का आयोजन हुआ, आपको बताइए। और महेंद्र सिंह धोनी किस ड्रोन कंपनी के ब्रांड एम्बेसडर बने थे? गरुड़ एरोस्पेस के। अच्छा, ड्रोन नीति को मंजूरी देने वाला पहला राज्य कौन सा बना? हिमाचल प्रदेश। और आप जानते हो मेडिसिन फ्रॉम स्काई प्रोजेक्ट ये किस राज्य में शुरू हुआ था? तेलंगाना में। और स्वास्थ्य सेवा में ड्रोन लॉन्च करने वाला पहला भारतीय राज्य कौन सा है? उत्तराखंड है। अच्छा, किस देश ने ड्रोन के आयात इंपोर्ट पर प्रतिबंध लगाया था? भारत ने। और नागरिक हवाई क्षेत्र में ड्रोन को अनुमति देने वाला पहला देश कौन सा बना? तो आंसर होगा इजराइल। और देश का पहला ड्रोन स्कूल कहाँ पे खोला गया? मध्य प्रदेश के ग्वालियर में। और ग्वालियर में प्रदेश के पहले ड्रोन मेले का भी आयोजन किया गया था। आप बताओ भारत की पहली ड्रोन फॉरेंसिक लैब ये कहाँ पे स्थापित की गई? तो आंसर होगा केरल में। तो ड्रोन से संबंधित ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे।
फिर बताइए, अभी january 2023 में दुनिया के सबसे उम्रदराज व्यक्ति का निधन हो गया है, उनका नाम क्या है? आंसर होगा ल्यूसिल रैंडन। तो दुनिया के सबसे उम्रदराज व्यक्ति थे जिनका भी 118 वर्ष की उम्र में निधन हो गया। उन्हें सिस्टर एंड्रे के नाम से भी जाना जाता था और वे किस देश के रहने वाली थी? तो आंसर होगा फ्रांस की। आपको याद होगा मैंने आपको पढ़ाया था 2022 में दुनिया के सबसे बुजुर्ग व्यक्ति जापान के काने तनाका का निधन हो गया था। वे 119 वर्ष के थे और उनके बाद 118 वर्षीय लूसिल रेंडन ये दुनिया की सबसे उम्रदराज व्यक्ति बन गई थी, पर अभी इनका भी निधन हो गया। फिर अगला प्रश्न है, अभी january 2023 में नीलमणि फूकन का निधन हो गया। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। आपसे पूछा जा रहा है उन्हें किस वर्ष के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, तो आंसर होगा 2020 के लिए। तो याद रखना भी january 2023 में प्रसिद्ध असमिया कवि नीलमणि फूकन का निधन हो गया। और आपको याद होगा हमने पढ़ा भी था, इन्हें 2020 के लिए देश का सर्वोच्च साहित्य पुरस्कार ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। कौन से नंबर का मिला था? छप्पनवा छप्पनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया था इनको। और साथ में मैं आपको बता दूं, उन्हें उनकी कविता संग्रह कोबिता के लिए 1981 में असमिया में साहित्य अकादमी पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। बाकी 1990 में पद्मश्री उनको मिल चुका है और असम साहित्य सभा ने उन्हें साहित्याचार्य सम्मान से भी नवाजा था। तो इनका नाम याद रखना। और ज्ञानपीठ पुरस्कार की बात हुई है तो पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार कब और किसे मिला था? तो 1965 में जी शंकर कुरुप को मिला था मलयालम भाषा के लिए। और सत्तावनवा सत्तावनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे मिला था? तो 2021 के लिए मिला था ये दामोदर माउजो को। अगर आपसे पूछा जाए कितनी भाषाओं में दिया जाता है ज्ञानपीठ पुरस्कार, 20 भाषाओं में दिया जाता है। 22 तो आपके आठवीं अनुसूची वाली हो गई और एक अंग्रेजी भाषा और जोड़ लो। और अगर पूछे कि अंग्रेजी भाषा में पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे मिला था, तो अमिताभ घोष को मिला था। अच्छा, इसी तरह से अगर आपसे पूछा जाए जो साहित्य अकादमी पुरस्कार दिए जाते हैं वो कितनी भाषाओं में दिए जाते हैं, वो 24 भाषाओं में दिए जाते हैं। तो 22 वो आठवीं अनुसूची वाली, एक अंग्रेजी और एक यहाँ पे राजस्थानी और जोड़ लो आप। और आपको याद होगा अभी लेटेस्ट current affairs का प्रश्न है, 2022 में साहित्य अकादमी पुरस्कार दिए गए। अगर हिंदी भाषा का आपसे पूछे किसे मिला, बद्री नारायण को मिला तुमड़ी के शब्द कविता संग्रह के लिए। और अंग्रेजी का मिला है अनुराधा रॉय को all the lives we never lived के लिए। तो इतने पॉइंट्स आप यहां से याद रखें, ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं।
चलिए फिर बताइए, इंडिया मोबाइल गेमिंग रिपोर्ट 2022 के अनुसार कौन सा राज्य मोबाइल गेमर्स के लिए शीर्ष स्थान के रूप में उभरा है? तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश। तो January 2023 में gaming platform mobile premier league के द्वारा जारी इंडिया मोबाइल गेमिंग रिपोर्ट 2022 के अनुसार उत्तर प्रदेश मोबाइल गेमर्स के लिए टॉप पर रहा है। इसके बाद महाराष्ट्र, फिर राजस्थान, फिर बिहार और फिर पश्चिम बंगाल है। चलो फिर बताओ, January 2023 में वर्ल्ड ऑफ स्टैटिस्टिक्स के अनुसार दुनिया के सबसे अमीर अभिनेताओं की सूची में शाहरुख खान कौन से स्थान पर है? तो आंसर होगा चौथे स्थान पे। तो अभी January 2023 में वर्ल्ड ऑफ स्टैटिस्टिक के अनुसार शाहरुख खान ये दुनिया के चौथे सबसे अमीर अभिनेता हैं, जिनकी कुल संपत्ति है 770 मिलियन डॉलर, यानी कि आप पैसों में बात, रुपयों में बात करोगे तो लगभग 6300 करोड़ रुपए से ज्यादा है इनकी संपत्ति। इस लिस्ट में टॉप पर कौन है? तो अमेरिका के जो एक्टर हैं जेरी सीनफेल्ड, ये टॉप पर हैं। फिर बताइए, अभी ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2023 में भारत की रैंक क्या है? तो आंसर होगा चौथे स्थान पर है। तो ग्लोबल फायर पावर रिपोर्ट 2023 में भारत को दुनिया की चौथी सबसे शक्तिशाली सेना के रूप में स्थान दिया गया है। पहले स्थान पे अमेरिका, दूसरे पे रशिया, तीसरे पे चाइना और चौथे पे है भारत। और याद रखना, इस इंडेक्स में देशों के परमाणु क्षमताओं को ध्यान में नहीं रखा गया है। चलिए फिर बताइए कि ब्रांड फाइनेंस की वैश्विक IT brand सूची 2023 के अनुसार कौन सी भारतीय कंपनी टॉप पर है? तो आंसर होगा टीसीएस। तो इंग्लैंड की एक कंसल्टेंसी है ब्रांड फाइनेंस, जिसने अभी आईटी सर्विसेज 25 नाम से एक लिस्ट जारी की है, जिसमें टॉप भारतीय आईटी कंपनी है टीसीएस और इस पूरी लिस्ट में टीसीएस दूसरे स्थान पर है। तो टॉप पर कौन है? टॉप पे एक्सेंचर है, लगातार पांच साल से वो टॉप पर बनी हुई है। सेकंड पे टीसीएस हो गई और तीसरे पे है इन्फोसिस। फिर बताइए, अभी हाल ही में वनडे में दोहरा शतक लगाने वाले दुनिया के सबसे कम उम्र के खिलाड़ी कौन बन गए? तो आंसर होगा शुभमन गिल। तो भारत के युवा बल्लेबाज हैं शुभमन गिल और अभी न्यूजीलैंड के खिलाफ खेले गए वनडे मैच में दोहरा शतक लगाने वाले पांचवें भारतीय बन गए हैं ये। उन्होंने भी हैदराबाद के राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम में 19 चौके और 9 छक्कों की मदद से 149 गेंदों में 208 रनों की पारी खेली। तो याद रखना, शुभमन गिल का नाम वनडे में दोहरा शतक लगाने वाले दुनिया के सबसे कम उम्र के खिलाड़ी बन गए हैं और ऐसा करने वाले वो पांचवें भारतीय बन गए हैं। भारत के जो सचिन तेंदुलकर थे वो वनडे फॉर्मेट में दोहरा शतक लगाने वाले पहले बल्लेबाज थे, ये पांचवें बने हैं शुभमन। और याद रखना भी, रोहित शर्मा वनडे क्रिकेट में सर्वाधिक तीन शतक लगाने वाले बल्लेबाज बने थे। शुभमन गिल आपको याद है, अभी पिछले साल ऋतुराज गायकवाड़ और ये शुभमन गिल ये ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए थे माई इलेवन सर्कल के, तो इनका नाम याद रखना। बढ़ते हैं आगे।
चलिए बताइए, अभी हाशिम अमला ने इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास ले लिया, वे किस देश के बल्लेबाज हैं? तो आंसर होगा साउथ अफ्रीका। तो साउथ अफ्रीका के महान बल्लेबाज हैं हाशिम अमला। इन्होंने क्रिकेट के हर फॉर्मेट से अभी संन्यास ले लिया है। वे साउथ अफ्रीका के लिए सबसे ज्यादा टेस्ट रन बनाने वाले दूसरे बल्लेबाज हैं। पहले कौन है? जैक्स कैलिस। वे आईपीएल में किंग्स इलेवन के लिए भी खेल चुके हैं। फिर बताइए कि भारत किस देश के साथ मिलकर युवा पेशेवर योजना शुरू कर रहा है? तो आंसर होगा यूके। तो भारत और यूके ये मिलकर के युवा पेशेवर योजना शुरू कर रहे हैं। इसको इंग्लिश में बोलोगे आप UK India young professional scheme. और ये घोषणा भी कहाँ पे की गई? पंद्रहवें Bharat UK foreign office consultation की जो बैठक हुई थी अभी नई दिल्ली में, वहां पर। इस योजना का लाभ 18 से 30 वर्ष की आयु के डिग्री धारक भारतीय नागरिकों को मिलेगा। इसमें इन्हें ब्रिटेन में दो साल तक रहने और काम करने की सुविधा मिलेगी। चलिए फिर बताइए, अभी January 2023 में भारतीय रेलवे में भारत और किस देश के बीच भारत गौरव डिलक्स एसी पर्यटक ट्रेन चलाने की घोषणा की गई? तो आंसर होगा नेपाल। तो अभी भारतीय रेलवे ने भारत और नेपाल के बीच में भारत गौरव डिलक्स एसी पर्यटक ट्रेन चलाने की घोषणा की है। इसका उद्देश्य है भारत और नेपाल के बीच संबंधों को मजबूत करना और दोनों देशों के बीच सांस्कृतिक संबंधों को बढ़ावा देना। ये ट्रेन अभी 17 फरवरी को दिल्ली से रवाना होगी और अयोध्या और जनकपुरी धाम जो कि नेपाल में है, उनके साथ साथ नंदीग्राम, सीतामढ़ी, वाराणसी और प्रयाग में जो तीर्थ और विरासत स्थल है उनको भी कवर करेगी ये। बाकी आप जानते हो पहली वंदे भारत ट्रेन ये कहां से कहां शुरू हुई थी? दिल्ली से वाराणसी। और भारत की पहली ट्रेन कहां से कहां चली थी? मुंबई से थाने। ये बात है 1853 की। किसके समय? डलहौजी के समय। इसीलिए उसे भारत में फादर ऑफ रेलवे कहा जाता है। चलिए बताइए, अभी हाल ही में वर्ष 2022 के लिए सर्वश्रेष्ठ बैंकों के सर्वेक्षण में सर्वश्रेष्ठ लघु बैंक यानी कि स्मॉल बैंक का पुरस्कार किसने जीता? तो आंसर होगा तमिलनाडु मर्केंटाइल बैंक। तो अभी तमिलनाडु मर्केंटाइल बैंक लिमिटेड ने वर्ष 2022 के लिए सर्वश्रेष्ठ बैंकों के सर्वेक्षण में बेस्ट स्मॉल बैंक का पुरस्कार जीता है। बैंक ने एक लाख करोड़ रुपए से कम के बुक साइज वाले बैंकों की कैटेगरी में बेस्ट स्मॉल बैंक का पुरस्कार जीता। इसकी स्थापना होती है 1962 में। हेडक्वार्टर मिलेगा थुथुकुडी तमिलनाडु में और इसके एमडी सीईओ हैं एस कृष्णन। आप जानते हो अभी देश का पहला स्टिकर आधारित डेबिट कार्ड किसने लॉन्च किया था? आईडीएफसी फर्स्ट बैंक ने। अभी इंडियन ओवरसीज बैंक के एमडी सीईओ बने हैं अजय कुमार श्रीवास्तव। अभी बंधन बैंक इसने जहां बंधन वहां ट्रस्ट अभियान को लॉन्च किया था। तो ये भी फैक्ट्स याद रखना। पढ़ते हैं आगे। फिर बताइए, अभी हाल ही में किस आईआईटी ने एक स्वदेशी मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम इसको डेवलप किया जिसका नाम है भरोस? तो आंसर होगा आईआईटी मद्रास। तो अभी आईआईटी मद्रास ने एक स्वदेशी ऑपरेटिंग सिस्टम डेवलप किया है भरोस नाम से।
ये ऑपरेटिंग सिस्टम यूजर्स को हाईटेक सिक्योरिटी और प्राइवेसी देगा। और अभी आईआईटी मद्रास से आपको याद आएगा, भारत का सबसे बड़ा छात्र संचालित महोत्सव सारंग 2023 ये मनाया गया आईआईटी मद्रास में। और अभी आईआईटी मद्रास ने Wharton QS Reimagine Education Award भी जीता था। और आपको पता है समुद्री लहरों से बिजली उत्पन्न करने वाली तकनीक भी डेवलप की थी आईआईटी मद्रास ने। और भारत का पहला स्वदेशी पॉलीसेंट्रिक प्रोस्थेटिक घुटने का अनावरण भी किया आईआईटी मद्रास ने। और आईआईटी मद्रास ने ही पहला स्वदेशी मोटर चलित व्हील चेयर भी डेवलप किया था नियोबोल्ट नाम से। बाकी आईआईटी हैदराबाद से आपको याद आएगा, अभी कृषि कचरे से बनी जैव ईंट बायो ब्रिक से भारत की पहली इमारत का उद्घाटन किया गया था आईआईटी हैदराबाद में। आईआईटी हैदराबाद ने विकलांग व्यक्तियों के लिए भारत का आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित जॉब पोर्टल लॉन्च किया था, उसका नाम क्या है? स्वराजबिलिटी। और आईआईटी रुड़की इसने किसान मोबाइल Application लॉन्च किया था और परम गंगा नाम से सुपर कंप्यूटर को स्थापित किया गया था आईआईटी रुड़की में ही। आईआईटी दिल्ली इसने दुनिया का सबसे छोटा वियरेबल एयर प्यूरिफायर लॉन्च किया था, जिसका नाम है नासो 95। तो याद रखना ये सारे पॉइंट्स। बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में कलवारी श्रेणी की पांचवी पनडुब्बी को कमीशन किया गया है, उसका नाम बताइए। तो आंसर होगा आईएनएस वागीर। तो अभी भारतीय नौसेना के द्वारा कलवारी श्रेणी की पांचवी पनडुब्बी, पनडुब्बी यानी कि सबमरीन, इसका नाम है आईएनएस वागीर, इसको कमीशन कर लिया गया है। और आपको बता दूं इस सबमरीन को प्रोजेक्ट 75 के तहत बनाया गया। कहां पे बनाया गया? Mazagon dock shipyard limited Mumbai में। याद रखना फ्रांस की मदद से। वैसे आपको बता दूं एक्चुअल में प्रोजेक्ट 75 में टोटल 6 पनडुब्बियां हैं। ये स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन्स हैं और ये पांचवी है आईएनएस वागीर। चार पहले से भारतीय नौसेना को मिल चुकी है। एक बार उनके नाम देख लेते हैं। पहली जो थी वो थी आईएनएस कलवरी, दूसरी आईएनएस खांडेरी, तीसरी आईएनएस करंज, चौथी आईएनएस वेला, अभी पांचवी आ गई आईएनएस वागीर और जो छठी होगी आखिरी वो है आईएनएस वागशीर। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूं कि भारत की पहली परमाणु बैलिस्टिक मिसाइल पनडुब्बी का नाम क्या है, तो आंसर होगा आईएनएस अरिहंत। आपको याद होगा अभी चेन्नई में लॉन्च किया गया था भारत का पहला एंटी सबमरीन जहाज, बता सकते हो उसका नाम क्या है? आंसर होगा आईएनएस अर्नला। और अभी Current Affairs का लेटेस्ट प्रश्न है कि भारतीय नौसेना के द्वारा देश का दूसरा पनडुब्बी संग्रहालय ये कहां पे बनाया जाएगा? पश्चिम बंगाल में। पहला आपको मिलेगा विशाखापत्तनम में।